आज बकरीद का त्यौहार पूरे देश में हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। मुस्लिम समुदाय के लोगों ने आज नमाज पढ़ी और फिर उसके बाद एक दूसरे को बधाइयाँ दी। जम्मू कश्मीर में भी एक अलग ही आलम नज़र आया, लेकिन आलम जम्मू कश्मीर का अलग था, लेकिन खबरें इस वक्त रामपुर को लेकर ज़्यादा हो रही हैं। नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं S P N nine news. बात कर रही हूं मैं समाजवादी पार्टी के सांसद azam khan को लेकर। भाई आज अच्छा मौका है, एक पाक मौका है, एक बेहतरीन मौका है, इस पर उन्हें खुश होना चाहिए, लेकिन उनका दर्द है जो उमड़ उमड़ कर हिलोरे मार रहा है। अब उन्होंने ख़त लिखा है रामपुर की जनता को लेकर। अब जनता को लेकर ख़त इसलिए लिखा है क्योंकि मजबूरी भी है, क्योंकि जिस तरह से भू माफिया घोषित कर दिए गए, कई आरोपों में संलिप्त हैं और bjp सांसद पर टिप्पणी कर दी थी, उसको लेकर कहीं ना कहीं रामपुर की जनता जो है azam khan से खफा नजर आ रही है। और जौहर विश्वविद्यालय का तो अलग ही सीन चल रहा है। अब ऐसे में उनका खत सामने आया और खत में उन्होंने बहुत सी बातों का, बातों पर स्पष्टीकरण देने की कोशिश की है। खत बताती हूँ क्या लिखा है उन्होंने। उन्होंने कहा है कि एक महीने में कब्जे, अ, उन्होंने ये कहा है कि, अ, तुम सब पर और हालात में, तुम सब पर और हालात पर मेरी नज़र है। मजहब, धर्म और जात यूनिवर्सिटी की पहचान नहीं है। इसका मकसद सबको प्यार और सबसे प्यार करना है। इस गांठ की मजबूती से गिरह बंद कर लेना जिंदगी के बाकी सफ़र में भी यही काम आएगी। नफरतों के सौदागर इसी के रास्ते मुल्क की तबाही का इंतज़ाम कर रहे हैं, सबको इससे होशियार रहना है। उन्होंने कहा है, मेरी बात सुनो अजीजों, आपके दिलो दिमाग में बहुत से सवालात होंगे, लेकिन मेरा जवाब बस इतना है, जो लोग समझते हैं सब कुछ मिट जाएगा वो सही हो सकते हैं, लेकिन इतिहास लिखा गया, एक तारीख कायम हो गई। हड्डी गोश्त से बना हुआ एक इंसान, गली का बाशिंदा, हुकूमतों की मुखालफतों के बावजूद एक अलीम अल शान इदारा यूनिवर्सिटी और नौनिहालों के लिए अच्छी हाई क्लासेस स्कूल्स कायम करने में कामयाब हो सका है। इसके अलावा उन्होंने बहुत सी बातें कही हैं। ये कहा है, फिर सुबह होगी, तूफान गुजर जाएगा, लहरें दम तोड़ चुकी होंगी, जहाज सूरज की किरणों के साथ अपनी मंजिल की तरफ गामजन हो जाएगा। जरा अपनी नज़रों से देखो तो मैंने जब इस यूनिवर्सिटी का सगे बुनियाद रखवाया था तो तुम्हें क्या संदेश दिया था। कुल मिलाकर दर्द जो है उनका छलका है, वो छलका है जौहर, जौहर विश्वविद्यालय को लेकर। अब ऐसे में उनका निशाना सीधे सीधे भारतीय जनता पार्टी है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मुल्क को बर्बादी की तरफ लेकर जा रहे हैं। अब ऐसे में आपको एक और बात बता दूं कि रामपुर से सांसद है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि सवा महीने से जो है azam khan rampur नहीं आए हैं और रामपुर से उन्होंने दूरी बनाए, बना रखी है। और कहा जा रहा था कि शायद, अ, जिस तरह से उनका खत सामने आया है उसके बाद से पता, बताया जा रहा था कि azam khan जो है वो बहुत ज़हनी तौर पर जो है बहुत ज़्यादा, अपने आप को अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं। अब azam khan का ये खत बता रहा है कि रामपुर की जनता से जो उन्होंने अपील की है, रामपुर की जनता के लिए जो उन्होंने खत लिखा है, उसमें साफ साफ बताने की बात की है, अपने दर्द को उकेरा है कि भाई मैं किस दर्द के आलम से गुजर रहा हूँ और जो मुझ पर आरोप लगाए गए हैं वो सरासर गलत है। उनका ये भी कहना है जौहर विश्वविद्यालय की स्थापना मैंने इसलिए नहीं की थी कि मुझे उसमें अपना हित साधना है, मुझे मैंने स्थापना इसलिए की थी वो उसमें हर धर्म के लोग आकर पढ़े, हर जाति के लोग आकर पढ़े, मैं एकता को आगे बढ़ाना चाहता था, लेकिन कुछ जो हैं राजनीति परस्त लोग जो उस पर आप राजनीति कर रहे हैं और मुझे फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एक दिन सुबह जल्दी आएगी और फिर से मैं वही azam khan, वही जो मेरी छवि थी वही बनकर फिर से आ जाएगी। अब ऐसे में azam khan का खत है, जाहिर सी बात है, और रामपुर की जनता तो इसे बहुत ध्यान से सुनेगी भी। और लेकिन जिस तरह से जिन धाराओं के तहत azam khan के ऊपर मामले दर्ज किए गए हैं, ऐसे में कहा जा रहा है कि उनकी गिरफ्तारी भी संभव है और ऐसा कहना है पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अजय पाल शर्मा का। अब कुल मिला के azam khan का विवादों से नाता रहा है और इसी बीच बकरीद के मौके पर उनका दर्द भरा एक खत सामने आना अब रामपुर की जनता को इमोशनल भी कर सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि इतने विवादास्पद बयान देने के बाद भी अगर वो लगातार प्रतिनिधित्व कर रहे हैं बतौर विधायक और इस बार सांसद चुने गए हैं, जाहिर सी बात है azam khan में कुछ तो बात है जो रामपुर की जनता उन्हें जिता रही है। और कुल मिलाकर अगर वहाँ की जनता की बात की जाए तो आम लोगों से जब spn9news ने खंगालने की कोशिश की तो azam khan के बारे में बहुत से लोगों ने बहुत पॉजिटिव कमेंट किया कि नहीं, azam khan ने बहुत बेहतर काम किया है, बहुत वहाँ पे सड़कों से लेकर शिक्षा और शिक्षा से लेकर महिलाओं की सुरक्षा, हर तरीके से azam khan ने वहाँ पर काम करने की कोश-, कोशिश की है। शिक्षा को लेकर जौहर विश्वविद्यालय बनवाया, लेकिन अब उसी पर गाज गिरती हुई नजर आ रही है। हालांकि उनके खिलाफ पुख्ता सबूत है कि उन्होंने किस तरह से मदरसे की जो किताबें चुराई और अपने यहाँ रखवाई। हालांकि azam khan कहते हैं मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं है। और आपने देखा होगा बीते दिनों रामपुर में किस तरह से धारा 144 लगाई गई और बेटे अब्दुल्ला आजम ने किस तरह से प्रोटेस्ट किया था और योगी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की थी। फिलहाल अब देखते हैं कि azam khan के इस दर्द पे रामपुर की जनता क्या फैसला लेती है और क्या उन्हें माफ कर पाती है। नमस्कार।